नमस्कार दोस्तों, आज एक नए वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। देखिए, वीडियो का जो शीर्षक है, जो आज की कफ सिरप है वो है Ambrodil plus R F cough syrup. R F मतलब रिवाइज्ड फार्मूला, कुछ सुधार किया होगा कंपनी ने और उसके बाद एम्ब्रोडील प्लस को बनाया है। तो सर्दी, जुकाम और खांसी, बलगम, चेस्ट में इन्फेक्शन, इस तरह की स्थिति में एम्ब्रोडील प्लस सिरप का उपयोग डॉक्टर की सलाह के उपरांत ही आप लें, क्योंकि लाल निशान फिर से देख लीजिए। यहाँ पर देखिए शेड्यूल जी ड्रग है, डॉक्टर इसमें भी लिखा हुआ है कि आप इसको बिना डॉक्टर की सलाह के न लें, इसको इसको स्टोर करें, कूल ठंडी जगह पर रखें, ड्राई प्लेस सूखी जगह पर रखें। कॉम्बिनेशन देख लेते हैं, एम्ब्रोक्सोल और ये जो सूडोइफ्रिडीन है और क्लोरमफिनरामिन है, इनके क्या-क्या काम है। तो एम्ब्रोक्सोल जो होता है वो चेस्ट की जकड़न, अकड़न और जो हमारे साय साय की आवाज़ आती है जब सांस लेते हैं तो फेफड़ों के माध्यम से और फेफड़े में और सीने में जलन होती है, तो उस स्थिति में एम्ब्रोडिल प्लस का सेवन जो है वो करना चाहिए। और एम्ब्रोक्सोल जो इसमें ड्रग है वो इसी के काम आता है। अब स्यूडो इपिड्राइन जो ड्रग है वो नाक जाम हो जाए, छींक आए और हमें बार-बार सर्दी की समस्या हो तो उसमें वो यूज होता है। और क्लोरमफेनिरामाइन आँख से पानी, नाक बहना, इसको रोकता है। एंटीहिस्टामिन ड्रग है वो, जो हमारा सिक्रेशन होता है जिससे नाक से पानी आना, तो उसको कंट्रोल करता है। तो ये सम्मिलित रूप से तीनों ड्रग मिलके हमें सर्दी जुकाम से और सीने की जकड़न से राहत दिलाते हैं। पर राहत तब तक पूरी नहीं मानी जाएगी जब तक आप डॉक्टर की सलाह नहीं ले लेते हैं। तो चलिए अब और समझते हैं, गर्भवती महिलाएं, स्तनपान कराने वाली महिलाएं डॉक्टरी सलाह के उपरांत ही एम्ब्रोडिल प्लस सिरप का इस्तेमाल करें। संतानवे रुपये पचासी पैसे इसकी जो कीमत है यहाँ पर आप देख सकते हैं। और अरिस्टो फार्मा का ये, ये सिरप है और पाँच एम एल सुबह शाम तीन बार भी ले सकते हैं। ड्राइविंग करते समय इसका सेवन न करें तो अच्छा है। मस्तिष्क विकार में कोई बहुत बड़ा लाभ इससे हो नहीं होता है। उसके बाद जो अल्कोहल शराब पीते हैं उनके लिए ये सिरप लेना वर्जित है, नहीं लेना चाहिए। स्त्री पुरुष किसे कितनी मात्रा में देना है डॉक्टर डिसाइड करेगा। ये तो हम जानकारी बता रहे हैं कि इस सिरप के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। अब देखिए यहाँ पर एरिस्टो फार्मा का ये बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है और एक्सपेक्टोरेंट के रूप में कार्य करता है, कफ को निकालने का काम करता है और चैन की नींद इसको लेने के बाद आती है, व्यक्ति सुकून महसूस करता है। तो ये एक छोटा सा वीडियो एम्ब्रोडिल प्लस सिरप के ऊपर था। कंट्राइंडिकेशन में जैसे कि प्रेगनेंसी में इसका विशेष ध्यान रखना चाहिए इस सिरप को लेने का। और इसके जो दुष्प्रभाव एडवर्स इफ़ेक्ट जैसे कहते हैं, देखिए एडवर्स इफ़ेक्ट में मोटा मोटी आपको उल्टी जैसा मन करेगा, शरीर पर चकते हो जाएंगे, खुजली होने लगेगी और कुछ पेट खराब हो जाएगा, कुछ अनईजी ऐसा होने लगे जैसे आपको पहले कभी ना हुआ हो, तो साइड इफ़ेक्ट के रूप में मान सकते हैं। तो साइड इफ़ेक्ट अमूमन तो होता नहीं है, लेकिन ऐसा यदि कुछ होता है तो फिर आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।